असलाम अलेकुम गारीज और वेलकम बैक तो मैं यूटीव पैनल सो आज की इडियो में बात करेंगे इटली के कैसे स्कॉलर्शिप के बारे में जिसके बारे में मौस्ट था स्टूडेंट्स को इलब नहीं है क्योंकि पाकिस्तान पहले पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के वह स में ब्रटली निए वो स्कोलरशिप को औफर करती है इसको betting कहते हैं और यह यह जो इंवरिशिटी स्कॉलरशिप्स होते हैं या फिर पर जो रिजनल लीड़ स्कोलरशिप्स होते हैं इसमें शषmak के स्वसंधर बिशूर्ट rigorous goog जा रहे होते हैं इतालियन लंग्विज के लिए या पिर जो आर्ट के और या डांस वगारा के जो सुड़न्ट होते हैं उनके लिए इसकोलर्शिप है इसमें बेसिकली आपको किनके डॉकमेंट्स की जूड़ पड़ती है कब आपने इसके लिए प्लाई करना है तो आज की हम इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे तो आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक जुरू करते हैं इस स्कॉलर्शिप में बैसिकली आप्लाई करने के लिए जो पोर्टल है वो सड़ी इटली जो पोर्टल है वो ऑफिशल पोर्ट लिए इसी इस सोला के आसपास सोला मेरी के आसपास यह पोर्टल दोबारा उपन होगा तो इसलिए यह वीडियो बनाने का मकसद है कि आप ऐसे स्टुडेंट जिसनके पास इटली में और रडी अड्मिशन लेटर है तो और वो उनको फर जापल नीड बेस्कोलर्शिप या स्कॉलर्शिप नहीं मिला तो वह अपने डॉकमेंट से आपको प्रिपेर करने ताके वह जैसी पोर्टल ओपन हो तो आप उसमें अप्लाई करके फिर नेक्स्ट आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाए अगर आप पर रिक्वाइड डॉकमेंट की बात करें तो इसमें सबसे छो जो में डॉकमेंट से पास होना चाहिए तो उसके बाद पासपोर्ट पास पास जो अपकर पास ओना चाहिए उसके बाद पास ऑप के पह तो आपके आपको new पास भी है वैसमें अपने आपने पास चोंडुडोड करैंक अपर मिनिस्टीन स्थैंसे उनला लिए और पर तो आपने अपनी सीवी को छेदर रिक्रिस आजना है नेक्स तीसे नमबर पर आपके पास आपके ट्रांस्किप्ट या बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए अगर आपके पास डिग्री नहीं है तो आप पोप सर्टिफिकेट की बेस पर भी अप्लाइ कर सकते हैं और उसके ब आपको अच्छी तरीके साथ गाइड कर दूँगा किसी दूसरी वीडियो में उसके बाद पर नेक्स्ट आपके पास डॉक्मेंट होना चाहिए वह आपके रिक्मेंडेशन लेटर्स हैं जो आपने युनिवर्सिटी से आप जिसमें आप से पड़ा होता है आपने अपने चैना ब्रोड्स21 एक पर चाहिए होना चाहिए और आप करेंगे यही में डॉक्मेंट होते हैं उसके लावाउढ के पाएंग्लिस के साथ ए की बात करें तो इसमें आप ट्म हो जैती है धूसर्टर शोल से तरह है उसके बाद आपको आपको स्टेजर्ज पर मन्त अगर आपंडर आपके बात करते हैं तो नाइन्ड यूरो पर मन्त आपके बयंकर अगर इंट से सक्ट वे स्कॉलर्षिप उवराल जूंडक्ट था वो इतली चैसा था और आपका अपने स्टूडी की रिपार्मेंट को फुल्फिल कि अगर आप पहले साल में दुना समेस्ट मेशे तरीके से पास हो गए तो आपके स्कॉलर्शिप को दोबारा देनियों भी करतेंगे तो इस बहुत अच्छी अपरजूर्टी कि यह पर आपको जाके अपलाई करना पड़ेगा लेकिन यह बात आपने जहन में रखनी है कि इस स्कॉलर्शिप के साथ आप कोई और स्कॉलर्शिप अवेल नहीं कर सकते अगर आपने डीजनल स्कॉलर्शिप लेना है वहाँ पर जाके तो फिर आपको इस स्कॉलर्शिप को छोड़ना पड़ेगा या रीजनल स्कॉलर्शिप को छोड़ना पड़ेगा या अगर आपको किसी और युनिवर्सिटी का मेरिट वे स्कॉलर्शिप मिला है तो आपको तो दस बारा सुड़ेंट्स होते हैं पाल ओवर पाकिस्तान को शॉट लिस्ट करते हैं और उनको शॉट लिस्ट करने के बाद पिर इसलामबाद या पिर कराची कॉंशलेट्स आपके को इमेल करके को स्पेसिफिक टाइम बीटायम के आजाएं और अपने दूसरा इंटर्वी के लिए इंटर्वी के लिए पहाँ पेश हो तो फिर वहाँ पे इंटर्वी के साथ रहता है वहाँ नेक्स वीडियो में बात करेंगे आप से तो आपको यह सजाश्ट करूंगा कि ऐसे स्टुडेंट के पास कोई वर्क एक्सपिरेंस वगरा है वह अपने वर्क एक्सपिरेंस का जो लैटर है उसको साथ अच्छे तरीके के साथ बनाएं और उसके रावा एक रेक्स्पिरेंस लैटर आपने अभी प्रफेसर से बना सकत हो तो अच्छा सा बनाएं ताके आप स्कॉलर्शिप के लिए हो सकते हैं बाकि आपने अगर इसके स्कॉलर्शिप के बारे में कोई भी इंफर्मेशन लेनी है तो आप स्टडी इंटली जो ओफिशल इटालियन मिनिस्ट्री की वेबसाइट है उसके उपर आप जाकि इनकी यह मैं आप जाप साथ वीडियों में टल थे मैं अलाहं थे इस